तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आगे ही बढ़िया रहेंगे। तो जिस तरह से दोस्तों हमारे गेम में डबल बैरल यानी कि M1887 की बहुत सारी स्किन्स आ रही हैं, तो बहुत सारे लोग जो हैं कन्फ्यूजन में है कि आखिर कौन सी स्किन को हमें निकालना चाहिए, कौन सी स्किन के ऊपर डायमंड लगाने चाहिए, कौन सी स्किन के ऊपर पैसे लगाने चाहिए। तो आप में से कुछ ऐसे लोग होंगे जिनके पास कोई ना कोई डबल बैरल की स्किन पहले से ही अवेलेबल होगी और बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनके पास अभी तक कोई भी स्किन नहीं होगी, बट वो फ्यूचर में निकालने की सोच रहे हैं और उसके लिए उन्होंने डायमंड भी बचा के रखे हैं। तो उनके मन में ये वाला जो कन्फ्यूजन है वो और भी ज़्यादा है कि हमें कौन सी स्किन आखिर लेनी चाहिए। तो आपने दोस्तों इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं तो आपके जो है सारे आंसर इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। तो यार वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसके अलावा भी दोस्तों कुछ और भी छोटे छोटे अपडेट हैं। तो अगर दोस्तों आपने अभी तक इस इंटरेस्टिंग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमारे गेम में ऑलरेडी जो है डबल बैरल की बहुत सारी स्किन्स आ चुकी हैं और कुछ स्किन्स आने वाली है जिनके जो एट्रीब्यूट्स हैं लगभग लगभग एक जैसे ही हैं। तो इसलिए हमारा जो कन्फ्यूजन और ज़्यादा बढ़ गया है। तो इसलिए हम अपने कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए सारी डबल बैरल की स्किन को परचेस तो नहीं कर सकते, ज़्यादा से ज़्यादा हम एक या फिर दो जो है स्किन ही परचेस कर सकते हैं। तो इसलिए आपको इस वीडियो को जो है ध्यान से समझने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर तो सबसे पहले जो हमारे गेम पर स्किन आई हुई थी डबल बैरल की, वो थी हमारी tropical parrot, जिसके अंदर हमें सिंगल डैमेज और सिंगल एक्यूरेसी देखने को मिलती है और जो रेंज है वो माइनस है। तो सबसे पहली स्किन थी। और जो उसके बाद स्किन आई थी वो थी रैपर अंडरवर्ल्ड, जिसमें double rate of fire single reload speed और जो एक्यूरेसी थी वो माइनस थी। उसके बाद दोस्तों हमें एक और गन स्किन देखने को मिली जिसका नाम था विंटरलैंड, और ये स्किन को लेकर काफ़ी बवाल हुआ था क्योंकि यहाँ पे इसके अंदर हमें डबल रेंज देखने को मिल रही थी और रिलोड स्पीड माइनस थी। और साथ ही दोस्तों यार यहाँ पे जो अगली स्किन थी वो थी हमारी वन पंच मैन, जो कि बहुत सारे लोगों के पास मैंने देखी है और शायद मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों ने इसको परचेज़ किया है। अगली जो स्किन है जो अभी हाल में ही कुछ दिनों पहले आई है, जिसका यहाँ पे नाम तो हमारा स्ट्रीम के अंदर कुछ टाइप से ही है, बट इसके जो एट्रीब्यूट्स हैं वो है हमारे यहाँ पे रिलोड स्पीड और एक्यूरेसी प्लस और मूवमेंट स्पीड माइनस। तो ये टोटली दोस्तों इतनी स्किन हमारे गेम के अंदर पहले से ही अवेलेबल हैं या फिर अवेलेबल हो चुकी हैं, बट कुछ स्किन आने वाली है जिसके अंदर हमारा जो डैमेज है वो प्लस है, रिलोड स्पीड डबल प्लस है और यहाँ पे मूवमेंट स्पीड जो है माइनस है। तो इसके अलावा दोस्तों हमारी एक और स्किन आने वाली है, ये वाली ग्रीन वाली। तो इसके बारे में अभी मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा, तो पहले मैं आपको ये वाली जो स्किन है वो अच्छे से दिखा देता हूँ। तो दोस्तों हमारी जो डबल बैरल की ये वाली स्किन है ये भी हमारी लेजेंडरी स्किन है, जिसका इफेक्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं और हमारी एक वीडियो भी निकल के आई हुई है। बट दोस्तों दिक्कत ये है कि हमारी जो ये वाली स्किन है इसके एट्रीब्यूट्स अभी तक पता नहीं चले हैं, साथ ही ये भी पता नहीं चला है कि ये कौन सी थीम के ऊपर रहने वाली है, कौन से इवेंट के अंदर ये आएगी। बट दोस्तों यार जैसे ही इसके एट्रीब्यूट्स और इवेंट के बारे में पता चलता है तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के अंदर, इस चैनल के अंदर बता दूंगा, तो इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
साथ ही दोस्तों आपसे एक क्वेश्चन भी है, तो आपको कमेंट करके ये बताना है कि आपको क्या लगता है इस गन के अंदर कौन से एट्रीब्यूट्स होंगे, क्योंकि दोस्तों यार अभी जो हमारी होप ऑफ हैंड आने वाली है उसके जो एट्रीब्यूट्स हैं हमारी वन पंच मैन से मिलते जुलते हैं, तो मुझे लगता है कि इसके जो एट्रीब्यूट्स होंगे वो भी हमारी गेम में पहले से आ चुकी कोई ना कोई गन स्किन से रिलेट होंगे। क्योंकि दोस्तों यार हमारा डबल बैरल के अंदर कोई भी ऐसा एट्रीब्यूट्स नहीं बचा है जो कि हमारा आना बाकी रह गया हो। इन्होंने डैमेज भी दे दिया है, रिलोड स्पीड भी दे दी है, एक्यूरेसी भी दे दी है, मूवमेंट स्पीड भी दे दी है, रेट ऑफ फायर भी दे दिया है, तो सभी टाइप के जो एट्रीब्यूट्स हैं इनके गन के अंदर दे दिए हैं। तो मुझे लगता है कि आप जो भी ये वाली गन स्किन आने वाली है इसके अंदर जो भी एट्रीब्यूट्स होंगे वो हमारी पुरानी गन स्किन से ही मिलते जुलते होंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप बात करते हैं कि सबसे बेस्ट कौन है। तो यहाँ पे दोस्तों जो नंबर फाइव पे स्किन है वो मेरे हिसाब से, मैं जो भी यहाँ पे रेटिंग दे रहा हूँ वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से है, आपका एक्सपीरियंस अलग हो सकता है। तो जो नंबर फाइव पे है वो है हमारी यहाँ पे डबल रेट ऑफ फायर वाली, यानी कि रैपर अंडरवर्ल्ड। फोर्थ नंबर पे जो है हमारी वो है हमारी एक्सट्रीम एडवेंचर जो कि अभी हमारे गेम पे आई हुई है। थर्ड नंबर पे है वो है हमारे यहाँ पे विंटरलैंड। सेकंड नंबर पे हमारी वन पंच मैन, और जो फर्स्ट में है अभी तक वो है यहाँ पे tropical parrot. तो अभी बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि आखिर tropical parrot फर्स्ट में क्यों है। तो ये दोस्तों आप किससे भी पूछ सकते हैं जिसके पास tropical parrot है, अगर आपने भी चलाई है तो आपको भी अलग एक्सपीरियंस लगा होगा। और वन पंच मैन को नीचे रखने का कारण ये है उसकी एक्यूरेसी, क्योंकि दोस्तों यार जो एक्यूरेसी वन पंच मैन के अंदर माइनस की गई है उससे जो उसका एम है वो बॉडी पर चिपकने में थोड़ी सी यहाँ पे दिक्कत करता है। तो दोस्तों वन पंच मैन वाली स्किन को सेकंड नंबर में रखने का एक ही कारण है, वो है उसकी एक्यूरेसी। बट दोस्तों अभी हमारी यहाँ पे दो स्किन और आना बाकी है, जिसमें हमारी डबल बैरल की हैंड ऑफ होप और जो ग्रीन वाली स्किन है जो कि मैंने अभी आपको दिखाई, तो ये आना बाकी है। तो आप दोस्तों बात करते हैं कि आपको कौन सी परचेस करनी चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों जो हमारा हैंड ऑफ होप है उससे पहले आपको यहाँ पे डबल बैरल की जो पार्टी इवेंट है वो देखने को मिल सकता है। और दोस्तों अगर पार्टी इवेंट यहाँ पे आएगा तो उसके अंदर आपको वन पंच मैन देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि वो हमारी कोलैबोरेशन की स्किन है। और यहाँ पे हो सकता है कि आपको tropical parrot भी देखने को नहीं मिले, क्योंकि tropical parrot ऑलरेडी हमारे एक बार रिटर्न में आ चुकी है। तो इसके अंदर जो स्किन आएंगी वो आएंगी हमारी विंटरलैंड और रैपर अंडरवर्ल्ड। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले तो आपने करना क्या है कि आपने इसमें से कोई भी जो है गन स्किन को परचेस नहीं करना है, क्योंकि जो हमारी रैपर अंडरवर्ल्ड और जो हमारी ये वाली विंटरलैंड स्किन है ये दोनों हमारी घटिया स्किन है। तो इसलिए आपने यहाँ पे जो हमारा डबल बैरल की जो पार्टी इवेंट आएगा यहाँ से आपने परचेस नहीं करना है। और ये जो पार्टी इवेंट आएगा वो हमारे हैंड ऑफ होप वाली जो स्किन है उसके आने से एक दो हफ्ते पहले ही आएगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि Free Fire जो है पहले पुरानी गन स्किन को बेचता है, उसके बाद नई गन स्किन को लॉन्च करता है। तो आपने क्या है कोई भी गन स्किन परचेस नहीं करनी है, आपने जो है थोड़ा वेट करना है। तो आपको थोड़ा वेट करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगी हमारी हैंड ऑफ होप, जिसके अंदर एक्यूरेसी माइनस भी नहीं है और ये जो गन स्किन है वो हमारी यहाँ पे वन पंच मैन से अच्छी है और tropical parrot के बराबर है। तो दोस्तों अभी तक के हिसाब से हमारी दो गन स्किन बेस्ट है, पहली है tropical parrot, दूसरी हमारी यहाँ पे हैंड ऑफ होप, और एक और गन स्किन आने वाली है बट उसके एट्रीब्यूट्स पता नहीं है तो इसलिए उसके बारे में बात नहीं कर सकते। और जो हमारी वन पंच मैन है वो भी काफ़ी बढ़िया है बट उसके बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि यार वो हमारी कोलैबोरेशन की गन स्किन है तो इसलिए रिटर्न में भी नहीं आएगी। तो जिन लोगों ने निकालनी अच्छी बात है, जो लोग निकालना चाहते हैं वो चाह के भी नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि रिटर्न में नहीं आने वाली।
और जो हमारी tropical parrot है वो आपको यहाँ पे पार्टी इवेंट के अंदर देखने को मिल सकती है। थोड़ा मुश्किल है बट मुझे लगता है कि आ जाएगा और अगले महीने तक आ जाएगा, जब हमारी हैंड ऑफ होप आएगी तो उससे पहले आ जाएगा। तो अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपने जो डायमंड है उसको tropical parrot के अंदर लगा लीजिए, या फिर आप हैंड ऑफ होप का जो है वेट कर लीजिए। तो मेरे हिसाब से दोस्तों यार आपको हैंड ऑफ होप पे करना चाहिए, क्योंकि हैंड ऑफ जो होप वाली स्किन है उसकी जो लुक है वो भी काफ़ी ओपी है। बाकी वो एक न्यू स्किन है तो न्यू स्किन चलाने में काफ़ी मज़ा आता है ओल्ड स्किन के अगर हम बात करें। बाकी दोस्तों हमारी एक और ग्रीन स्किन आने वाली है तो उसके एट्रीब्यूट्स भी हो सकता है कि इन सबसे बेटर हो, तो जैसे उसके बारे में पता चलता है तो मैं बता दूंगा। तो दोस्तों आपकी क्या राय है इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए।